नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। भारत के लिए अच्छी खबर है, Modi सरकार की प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव यानी पीएलआई योजना की मदद से भारत से Apple का निर्यात इस साल बीस हजार करोड़ रुपए तक पहुंचने की उम्मीद है। ये भारत के लिए एक बड़ी अच्छी खबर है। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक केंद्र सरकार की प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव योजना से प्रेरित Apple अपने तीन अनुबंध निर्माताओं यानी Foxconn, विस्ट्रॉन और साथ ही पेगाट्रॉन के माध्यम से इस साल अप्रैल और दिसंबर के बीच भारत से बीस हजार करोड़ रुपए के iPhone निर्यात करने के लिए तैयार है। यानी Apple का जो निर्यात होगा अप्रैल से दिसंबर के बीच वो बीस हजार करोड़ रुपए होगा। इस खबर पर केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल के कार्यालय की ओर से ट्वीट किया गया है, जिसमें उन्होंने बिजनेस स्टैंडर्ड की खबर को शेयर करते हुए ये लिखा है और कहीं ना कहीं खुशी जाहिर की है कि पीएलआई योजना की मदद से Apple का भारत निर्यात बीस हजार करोड़ रुपए तक पहुंचने के लिए तैयार है, जो जाहिर तौर पर Modi सरकार की एक बहुत बड़ी उपलब्धि है। लेकिन वहीं चीन जैसे देशों के लिए ये एक बड़ा झटका है। हालांकि जैसे ही ये खबर सामने आई वैसे ही आरबीआई के पूर्व governor Raghuram Rajan Twitter users के निशाने पर आ गए। दरअसल इसकी एक बड़ी वजह यह है कि Raghuram Rajan लगातार Modi सरकार की प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव यानी जो पीएलआई स्कीम है उसकी आलोचना कर रहे हैं। इसको लेकर लगातार वो सवाल उठा रहे हैं। विरोध इस योजना का उनके जरिए किया गया है। इसके लिए उन्होंने iPhone का उदाहरण दिया था हाल ही में और समझाया था कि कैसे जो iPhone अमेरिका में बानवे हजार पाँच सौ रुपये में मिल जाता है, उसी की कीमत भारत में बढ़कर एक लाख उनतीस हजार रुपये हो जाती है। इस तरह से उन्होंने इसका बखान किया था और सरकार की इस योजना की आलोचना की थी। उन्होंने एक नोट भी लिखा था जिसमें लिखा कि भारत में इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है, इसके अलावा महंगे कर्ज, सही से बिजली की उपलब्धता में दिक्कत है, डिजाइन के मामले में सीमित क्षमता और भारतीय कामगारों में कौशल का अभाव जो है, ऐसी समस्याएं हैं जो भारत में विनिर्माण कम होने के मुख्य कारण हैं। ये उनकी तरफ से कहा गया था। चूंकि इन दिक्कतों को दूर करने में ज्यादा समय लगेगा, इसी कारण सरकार एक ऐसा विकल्प चाहती है जिसमें कम समय लगे और यही वजह है कि एक के बाद एक कई सेक्टरों के लिए सरकार जो है वो पीएलआई स्कीम ला रही है। इस तरह से उन्होंने इस पूरी स्कीम का बखान किया था। लेकिन जाहिर तौर पर जिस तरह से ये खबर सामने आई है कि भारत से जो Apple कंपनी है वो दरअसल iPhone का जो निर्यात उन्होंने अप्रैल और दिसंबर के बीच वो कर रही है, उसकी कीमत बीस हजार करोड़ रुपए है। ये अपने आप में Modi सरकार की एक बड़ी उपलब्धि है, क्योंकि जहां एक तरफ चीन जैसे देश भारत को आंख दिखाने का काम कर रहे हैं, लेकिन वहीं Apple जैसी बड़ी कंपनी कहीं ना कहीं चीन को एक के बाद एक बड़ा झटका दे रही है। हाल ही में ये खबर भी सामने आई कि चीन से अपना पूरा कारोबार समेटने की तैयारी जो है वो Apple की ओर से की जा रही है। iPhone के निर्माण के बाद अब आईपैड का निर्माण भी भारत में होगा। इसके लिए भी आ, तमाम जो कहीं ना कहीं खबरें हैं वो सामने आ रही हैं। तो जाहिर तौर पर ये बड़ी खबर है जो कि चीन के लिए एक बड़ा झटका Apple की ओर से है। तो एक तरफ भारत के लिए ये अच्छी खबर है कि Apple जैसी बड़ी कंपनी लगातार भारत में अपना कारोबार स्थापित कर रही है और इस तरह से भारत से बड़ी मात्रा में निर्यात जो है वो Apple प्रोडक्ट का हो रहा है। लेकिन वहीं एक और बड़ी खबर ये है कि Apple चीन को बड़ा झटका दे सकती है, जबकि कंपनी भारत को काफी फायदा पहुंचा सकती है, ऐसी रिपोर्ट सामने आई है। रिपोर्ट के मुताबिक Apple आईफोन्स के बाद अब आईपैड प्रोडक्शन को भारत में शिफ्ट किया जा सकता है। हालांकि पूरा प्रोडक्शन शिफ्ट नहीं किया जाएगा, लेकिन कंपनी चीन से तीस परसेंट मैन्युफैक्चरिंग को कम कर सकती है। यानी अभी जो चीन में आईपैड की मैन्युफैक्चरिंग हो रही है वहां से तीस परसेंट जो मैन्युफैक्चरिंग है वो कम हो सकती है और वो मैन्युफैक्चरिंग उसके बाद भारत में होगी। इसके लिए तमाम तैयारियां जो हैं वो Apple की ओर से की जा रही हैं। तो कुल मिलाकर कहीं ना कहीं चीन जिस तरह से लगातार भारत को आग दिखाने का काम कर रहा है, उस बीच भारत कहीं ना कहीं चीन को एक बड़ा झटका जरूर दे रहा है। और हमने इससे पहले आपको कई खबरें ऐसी बताई हैं कि भारत से जो चीजों का निर्यात है वो लगातार बढ़ रहा है, फिर चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक्स उपकरण हो, फिर चाहे वो अब Apple के प्रोडक्ट हो। और दावा ये भी किया जा रहा है कि वो दिन दूर नहीं है जब अमेरिका और इंग्लैंड जैसे देशों में लोगों के पास जो है मेड इन India iPhone होगा। ये भी लगातार भारत की उपलब्धि है जो कहीं ना कहीं एक के बाद एक देखने को मिल रही है। और पिछले कुछ सालों की अगर बात की जाए तो कहीं ना कहीं Modi सरकार में एक अलग छाप जो है वो भारत की दुनिया भर में देखने को मिली है। जिस तरह से प्रधानमंत्री Narendra Modi ने दुनिया के तमाम देशों में भारत का नेतृत्व किया है, जिस तरह से तमाम बड़ी दिग्गज कंपनियों के सीईओ से वो मुलाकात करते हैं, तमाम बड़े जो कारोबारी हैं उनसे वो मुलाकात करते हैं और कहीं ना कहीं भारत में ज्यादा से ज्यादा जो कंपनियां हैं वो निवेश करें, अपना कारोबार स्थापित करें, यहाँ मैन्युफैक्चरिंग हो, इस पर लगातार भारत की ओर से जोर दिया गया है। और उसका ही नतीजा है कि उत्तर प्रदेश से लेकर गुजरात और गुजरात से लेकर महाराष्ट्र जैसे तमाम राज्य जहां लगातार जो दिग्गज कंपनियां हैं दुनिया भर की, वो लगातार अपनी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट खोल रही है। ना सिर्फ बात हम Apple की कर रहे हैं, बल्कि इसके अलावा चाहे बात Foxconn की की जाए, जिस तरह से सेमीकंडक्टर का निर्माण जो है वो अब गुजरात में होगा, ये एक बड़ी उपलब्धि भारत की है, क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग के क्षेत्र में लगातार भारत कहीं ना कहीं आगे बढ़ रहा है। इसके अलावा तमाम जो उपलब्धियां भारत को मिल रही हैं कहीं ना कहीं दुनिया भर से, फिर चाहे वो भारत से तमाम चीजों के निर्यात की बात हो या फिर जिस तरह से मंदी के दौर से दुनिया जूझ रही है, तमाम बड़े देश अमेरिका समेत तमाम यूरोपियन कंट्री रूस और यूक्रेन युद्ध के बीच आर्थिक मंदी का सामना कर रही है, लेकिन किस तरह से भारत जो है अपनी अर्थव्यवस्था को मजबूत रखने की कोशिश और उसमें जो तमाम रिपोर्ट सामने आई हैं उसमें ये साफ तौर पर कहा गया है कि जहां दुनिया जो है इस तिमाही में कहीं ना कहीं आर्थिक मंदी के दौर से जूझेगी, लेकिन वहीं भारत की अर्थव्यवस्था जो है वो कहीं ना कहीं मजबूत रहेगी बाकी देशों के मुकाबले। तो ये तमाम उपलब्धियां हैं भारत की जो एक के बाद एक कहीं ना कहीं भारत हासिल कर रहा है और जाहिर तौर पर इसका जो क्रेडिट है वो देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi को ही जाता है, जिस तरह से वो लगातार दुनिया भर में भारत का नेतृत्व कर रहे हैं। आज अमेरिका से लेकर फ्रांस, रूस और तमाम बड़े देशों के दिग्गज जो लीडर्स हैं वो प्रधानमंत्री Narendra Modi से मुलाकात करने के लिए आगे बढ़ते हैं। तो ये तस्वीर कहीं ना कहीं चीन और पाकिस्तान जैसे देशों को झटका देने के लिए काफी है। और अब ये बड़ी खबर है कि Apple जो लगातार अपनी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट भारत में खोल रहा है, अब भारत से जो उसका निर्यात है अगर अप्रैल से दिसंबर की बात की जाए तो वो बीस हजार करोड़ रुपए है। और ये बिजनेस स्टैंडर्ड की खबर के मुताबिक हमने आपको ये जानकारी दी है, जो जानकारी केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल के कार्यालय की ओर से भी साझा की गई है। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।